So hey guys, welcome back. This is Anmol Shukla and a very warm welcome to my YouTube channel Phystry with me. आज के इस लेक्चर में हम बात करने जा रहे हैं एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पब्लिक रिलेशन की, जिसे हम शॉर्ट में पीआर भी कहते हैं। इससे पहले part one, part two, part three, part four और पार्ट फाइव तक हमने बहुत सारी ऐसी चीजें पढ़ी जो कि आपस में कनेक्टेड हैं लाइक डॉट्स, और वो जब आप करके आते हैं तभी इस लेक्चर में अगर आते हैं तो एकदम क्लैरिटी के साथ चीजें आपको समझ में आएंगी। पिछले लेक्चर में हमने पढ़े एडवर्टाइजिंग गोल्स, तो वो तो जरूर पढ़ के आए। फिर इस लेक्चर में आए आपको सब कुछ आसानी से समझ में आएगा। शुरू करते हैं आज का lecture public relation PR. But before that, अगर आप चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल का आइकन दबा दें ताकि आने वाली कोई भी वीडियो की नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। TELEGRAM ग्रुप को ज्वाइन कर लें, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। साथ ही INSTAGRAM पे मुझे फॉलो करें ताकि पर्सनल लेवल पे मुझसे कनेक्ट कर सकें। शुरू करते हैं पीआर यानी कि पब्लिक रिलेशन की। सबसे पहले तो आपको जो दिमाग में रखना है ये चीज कि भाई it's a very critical aspect of brand management for organisation. Organisation का एक बहुत ही क्रिटिकल एस्पेक्ट है ब्रांड मैनेजमेंट का। चल तो ये कहीं से कहीं, अगर हम देखें तो 1900 से इसकी शुरुआत हुई थी इसकी, तो 90s में ही आ गया था, 1900s में ही आ गया था पब्लिक रिलेशन पीआर। बट अब जाके अभी अगर हम देखें 2018-19 से या 2015 के बाद से हम देख रहे हैं ये बहुत ही ज्यादा पॉपुलर हो रहा है। आपने देखा होगा जब आप पीआर की बात करते हैं तो आपने देखा होगा सेलिब्रिटीज का नाम आपके सब, दिमाग में सबसे पहले आता होगा कि जो बड़े-बड़े सेलिब्रिटीज होते हैं जो एक ओहदे पर पहुंच जाते हैं उसके बाद वो पीआर एजेंसीज जो है उसके थ्रू पीआर टीम जो है वो कहीं ना कहीं हायर करते हैं अपने लिए। वो पीआर टीम, वो पब्लिक रिलेशन टीम क्या करती है बेसिकली, आपके दिमाग में मैं ये बैठाना चाहता हूं, पब्लिक के साथ उस पर्टिकुलर सेलिब्रिटी के रिलेशन को अच्छा करने के प्रयत्न वो हमेशा करते रहते हैं कि भाई पब्लिक के साथ इस सेलिब्रिटी का रिश्ता जो है वो सही रहे। सोशल मीडिया के थ्रू वो जो भी कर सकते हैं वो अच्छी इमेज क्रिएट करने चाहते हैं to the general public about that particular celebrity. वो एक अच्छी इमेज, एक पॉजिटिव इमेज क्रिएट करना चाहते हैं, हमेशा उस पर्टिकुलर सेलिब्रिटी को लाइमलाइट में रखना चाहते हैं। उस पर्टिकुलर सेलिब्रिटी को मीडिया में क्या उसकी न्यूज आ रही है, मीडिया में जो न्यूज क्रिएट हो रही है उसको अगर वो नेगेटिव है तो किस तरीके से पॉजिटिव में कन्वर्ट किया जाए, उसकी ओवरऑल इमेज कैसी बेहतर बनाई जा सके, या अगर कोई नेगेटिव इमेज क्रिएट हुई है तो कहां पर प्रॉब्लम आ रही है, कहां पर दिक्कतें आ रही हैं, कौन कर रहा है वो नेगेटिव इमेज क्रिएट, ये देखना, या खुद ही एक इमेज क्रिएट करना मीडिया में, एक, एक न्यूज क्रिएट करना मीडिया में about that person. That's what PR people do. What basically they do कि एक अच्छे रिलेशन को एस्टेब्लिश करने की कोशिश करते हैं between the celebrity and the public. But here sir हम बात कर रहे हैं ऑर्गेनाइजेशन की, तो यहां पर आप सेलिब्रिटी वाली चीजें मत बताओ। मैंने इसलिए बताया ताकि आपको इस चीज से क्लैरिटी मिले कि भाई पीआर आखिर है क्या। पब्लिक रिलेशन का ठीक वही मतलब है, यानी कि हमें क्या करना है, जो पब्लिक के साथ रिलेशन है उसको अच्छी तरीके से रखने। अब उस पब्लिक में शेयर होल्डर्स भी आ सकते हैं, उस पब्लिक में मीडिया भी आ सकती है, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स भी आ सकते हैं, एम्प्लॉइज, इन्वेस्टर्स, कस्टमर्स सब आ गए। ऑर्गेनाइजेशन का इन सभी लोगों के साथ एक अच्छा रिलेशन रहे, यही चाहती है पीआर टीम, और that's what public relation department do. I hope आपके दिमाग में क्लैरिटी आ गई है। So they basically work on public relation, और they basically work on establishing a good, a healthy relationship between public and X. That is, it can be an organization, it can be a celebrity, it can be a nation. अब बात तो यही है कि भाई पब्लिक रिलेशन किसी एक जगह पर सीमित नहीं है। इससे हम पब्लिक रिलेशंस के थ्रू, पब्लिक रिलेशन ऑफिसर्स के थ्रू, ऑफिशियल्स के थ्रू हम कुछ भी प्रमोट करा सकते हैं। हम अपने प्रोडक्ट को प्रमोट करा सकते हैं, प्लेस को प्रमोट करा सकते हैं, लोगों को प्रमोट करा सकते हैं, एक इंडिविजुअल को प्रमोट करा सकते हैं, किसी आइडिया को प्रमोट करा सकते हैं, किसी ऑर्गेनाइजेशन को प्रमोट करा सकते हैं जो कि हम यहाँ पर पढ़, पढ़ रहे हैं। Even a nation can be introduced और promoted through public relation officials. So public relation जो है, it is the strategic communication process. तो आपको दिमाग में रखना है अपने, ये एक स्ट्रेटेजिक कम्युनिकेशन प्रोसेस है, क्योंकि कहीं ना कहीं हम कम्युनिकेट ही कर रहे हैं। So it is a strategic communication process, strategies के थ्रू हम कम्युनिकेट कर रहे हैं। That's why it's a strategic communication process that aims to build and maintain, जो कि एम करता है, इस बात पर फोकस करता है कि हम मेंटेन रखें और बिल्ड करें एक म्यूचुअल बेनिफिशियल रिलेशनशिप, एक म्यूचुअल बेनिफिशियल रिलेशनशिप कि दोनों ही तरफ से दोनों ही पार्टी को क्या हो, फायदा हो, दोनों ही पार्टी का बेनिफिट हो। तो एक म्यूचुअल बेनिफिट बेनिफिशियल रिलेशनशिप स्टैब्लिश करने की कोशिश करता है ये। अगर हम ऑर्गेनाइजेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो पब्लिक रिलेशन क्या है, it's a strategic communication process जो कि हेल्प करता है, एम करता है, फोकस करता है in building and establishing a relationship. और कैसी relationship? Mutually beneficial relationship between, किनके बीच में? ऑर्गेनाइजेशन के बीच में। तो एक तरफ है ऑर्गेनाइजेशन और दूसरी तरफ है investors, share holders, be customers, employees, media and even government official, ताकि आपका बिजनेस स्मूथली चले और इसकी एक पॉजिटिव और एक स्ट्रॉन्ग इमेज क्रिएट हो सके to the general public or in the nation or globally. That's why organizations hire public officials, public relation officials, PR officials or PR teams. So I hope आपको पब्लिक रिलेशन के बारे में थोड़ा सा जो वो आइडिया लग गया होगा। ये स्टेटमेंट सुनना मेरा ध्यान से। Some are born great, some are born great, some achieve greatness over the period of time. So some are born great, some achieve greatness, and some hire public relation officials. I hope आपके दिमाग में अब चीजें बैठ गई होंगी। Let's talk about the function of public relations now.
सबसे पहला फंक्शन है कि आपको इंफॉर्मेशन क्रिएट करनी है as a public relation official, as a PR team, you need to create information which is newsworthy, और जो कि एक न्यूज़ वर्दी इंफॉर्मेशन हो। मीडिया में आपको ड्रॉप करनी है एक ऐसी इंफॉर्मेशन जो कि न्यूज़ वर्दी हो, ताकि मीडिया उस इंफॉर्मेशन को पर फोकस कर सके, उसको एम्फेसाइज कर सके, उसको बड़ा बना सके और कहीं ना कहीं आपके ब्रांड का उससे फायदा हो। So creating information which is newsworthy in the media, why why are doing it? For an eye, that is to gain attention. Another point is function of public relation is very general and obvious point, product promotion and publicity. You want publicity, you want product promotion. So for that you're hiring public relation official. So that's what the function of public relation official is, product promotion and publicity. Number three, helps in building a healthy relationship with the general public or community. So PR events जो है वो बहुत सारे ऐसे लाती है, NGOs में भी हेल्प करती है ब्रांड के थ्रू, प्रॉफिट के थ्रू, इस तरीके से कि एक हेल्दी रिलेशन क्रिएट हो विद द जनरल पब्लिक और कम्युनिटी। इवेंट्स इसके लिए वो बहुत सारे करती है। तो इवेंट्स जो है वो इसमें एक पॉइंट होगा जो प्रयत्न करती है कि डिफरेंट इवेंट्स जो है वो उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट के, उस पर्टिकुलर ब्रांड के वो लॉन्च करती है, जिसमें वो जनरल पब्लिक के साथ इंटरैक्ट करती है और कहीं ना कहीं प्रोडक्ट के बारे में अवेयरनेस और उसकी पब्लिसिटी करती है। तो एक हेल्दी रिलेशन रहता है ब्रांड का जनरल पब्लिक के साथ। Number four, it helps in maintaining relation with government officials as well. Public relation ये काम भी करती है कि भाई गवर्नमेंट ऑफिशियल्स के साथ भी एक अच्छे रिलेशन जो है वो स्टैब्लिश रहे, लॉ मेकिंग बॉडी के साथ एक अच्छे रिलेशन स्टैब्लिश रहे, और इस प्रोसेस को हम बोलते हैं लॉबिंग। आपको याद रखना है, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं lobbying, L O B B Y I N G, lobbying. और एट लास्ट जो भी हमारे कंपनी में हमारे ब्रांड के लिए इन्वेस्ट कर रहे हैं, जो हमारे शेयर होल्डर्स हैं, जो हमारी कंपनी के लिए इन्वेस्ट कर रहे हैं, हमारे बिजनेस के लिए इन्वेस्ट कर रहे हैं, उनके साथ भी हमारे, हमें हमारे रिलेशन जो है वो हेल्दी रहे। बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि वही तो हमारी कंपनी के लिए इन्वेस्ट कर रहे हैं, उनके, उनके पास शेयर्स हमारी कंपनी के, for that maintaining relation with shareholders, ये काम भी बहुत इंपॉर्टेंट है और ये भी हमारे पीआर ऑफिशियल्स करते हैं। सो आई होप आपको पब्लिक रिलेशन के बारे में जो क्लैरिटी है वो थोड़ी सी लग गई होगी। कोई भी आप आर्टिकल आप उठाओगे और डिटेल में अगर आप पढ़ना चाह-, पढ़ना चाहते हो, थॉरली स्टडी करना चाहते हो, तो आप, आप उठा सकते हो। आपको क्लैरिटी थोड़ी सी स्पार्क जो है वो इस टॉपिक से रिलेटेड आ गया है। सब कुछ क्लैरिटी के साथ फर्दर आपको समझ में आ जाएगा। So that is it about today. We'll see in the next lecture. Keep studying. Take care.